नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि पेट दर्द किन किन कारणों से होता है और पेट के कौन से हिस्से में दर्द होने पर क्या क्या समस्याएँ हो सकती है, यानी कि किन किन कारणों से जो पेट दर्द उस हिस्से में हो रहा है, तो इसके ऊपर हम लोग डिटेल से जानेंगे। पेट में दर्द जो है बहुत सारे कारणों से होता है। कुछ कारण जो है सीवियर होता है और कुछ कारण जो है बहुत हल्की फुल्की होती है। तो जैसे कि एसिडिटी और गैस हो तो इस कारण पेट में दर्द हो सकता है, एसिड रिफ्लेक्स, पेप्टिक अल्सर हो गया, लीवर प्रॉब्लम हो गया जैसे कि हेपाटाइटिस हो गया, फैटी लीवर हो गया, तो इस कारण से जो पेट में दर्द हो सकता है। किडनी स्टोन, किडनी में इन्फेक्शन हो जाए तो पेट में दर्द हो सकता है, किडनी के साइड जहाँ एरिया होता है। गॉल ब्लाडर स्टोन और ब्लाडर में स्टोन हो जाए तो दर्द हो सकता है। पेनक्रियाज में इन्फेक्शन हो जाए और कॉन्स्टिपेशन और डायरिया के कारण भी पेट में दर्द होता है। यूरिन इन्फेक्शन और पीरियड्स के कारण भी पेट में दर्द होता है। प्रोस्टेट बढ़ गया या हर्निया बढ़ गया तो उस कारण पेट में दर्द होता है। और जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं जैसे ओवरी हो गया, यूट्रस हो गया, सर्वाइक्स हो गया, इसमें अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो इस कारण से भी पेट में दर्द होता है। तो पेट दर्द के ये सारे कारण होता है और अलग-अलग हिस्सों में इसका दर्द होता है। तो इसी के ऊपर हम लोग जानेंगे कि कौन से हिस्से में दर्द होने से क्या समस्या हो सकती है। पेट के अंदर कई सारे ऑर्गन होते हैं, लीवर होता है, पेनक्रियाज होता है, स्टमक होता है, इंटेस्टाइन होता है और भी ऑर्गन होते हैं। तो इसको जो है नाइन हिस्सों में बांटा गया इस तरह से। ये हो गया आपका पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां और ये नौ हिस्से। तो पेट को जो है पूरे नौ हिस्सों में बांटा गया दर्द को पहचानने के लिए। और इसको जो है चार हिस्सों में इस तरह से भी बांटा गया, right upper quadrant, left upper quadrant, right lower quadrant और लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट। तो इसी नाइन हिस्से को जो हम लोग देखते हैं। तो जो पहला हिस्सा हो गया तो इसको जो है हाइपोकॉन्ड्रियक बोला जाता है, यानी कि राइट हिस्सा ये हो गया तो इसको राइट हाइपोकॉन्ड्रियक बोला जाता है। दूसरा हिस्सा जो होगा इसको एपिगैस्ट्रिक रीजन बोला जाता है। तीसरा हिस्सा को लेफ्ट हाइपोकॉन्ड्रियक बोला जाता है। चौथा हिस्सा को राइट लुम्बर बोला जाता है। और जो पांचवा हिस्सा होता है सेंटर वाला, उसको जो है अम्बिलिकल रीजन बोला जाता है। और जो छठा रीजन होता है उसको लेफ्ट लुम्बर बोला जाता है। और सातवां रीजन को जो होता है राइट जो है इलियाक बोला जाता है। और जो आठवां रीजन होता है हाइपोगैस्ट्रिक और नौवां रीजन को लेफ्ट इलियाक रीजन बोला जाता है। तो इसको जो है नाइन हिस्सों में बांटा गया, इस तरह से नाम दिया गया। तो इस नाइन रीजन में से जो पहला रीजन हो गया तो इसको हाइपोकॉन्ड्रिक बोला जाता है। इसके अंदर लीवर, गॉल ब्लाडर और बाइल डक्ट होता है। तो अगर इस रीजन में अगर दर्द होता है तो लीवर की समस्या हो गया, बाइल डक्ट की समस्या और गॉल ब्लाडर की समस्या से दर्द हो सकता है। तो लीवर की समस्या से फैटी लीवर हो गया, लीवर सिरोसिस हो गया, जॉन्डिस हो गया या हेपेटाइटिस हो गया, तो लीवर का साइज बढ़ जाना, तो इन सब के कारण जो है यहाँ इस हिस्से में दर्द हो सकता है। गॉल ब्लाडर में स्टोन हो जाए, गॉल ब्लाडर में कोई अवरोध हो जाए जिसको पित्त की थैली बोलते हैं, तो इस कारण से भी यहाँ पर दर्द हो सकता है। अगर बाइलरी डक्ट में अगर कुछ अवरोध हो गया, स्टोन हो गया, तो इस कारण से भी यहाँ पर दर्द हो सकता है। तो जो दूसरा रीजन होता है इसके अंदर लीवर का भी पार्ट होता है, स्टमक भी होता है और पेनक्रियाज होता है। तो इस हिस्से में जो है मोस्टली जो है वो स्टमक और पेनक्रियाज और लीवर के कारण दर्द होता है। तो जैसे कि एसिडिटी हो गया, गैस हो गया, एसिड रिफ्लेक्स हो गया, पेप्टिक अल्सर हो गया, तो इन सब के कारण जो है इस हिस्से में दर्द होता है। और लेफ्ट हाइपोकॉन्ड्रियक रीजन जो होता है, तीसरा रीजन, इस वाले रीजन में जो है वो स्टमक, पेनक्रियाज और स्प्लीन होता है। तो इस कारण से जो है आपको समस्या हो सकती है। अगर इसमें स्प्लीन का साइज़ बढ़ गया, पेनक्रियाज में कुछ समस्या होगा, तो इस कारण से होगा जो समस्या हो सकती है। तो चौथा रीजन जो होता है, ये जो रीजन होता है यहाँ पर किडनी होता है, यानी कि यहाँ पर राइट किडनी होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन होता है और असेंडिंग कॉलम होता है। और चौथे वाले हिस्से में दर्द हो, इसका मतलब राइट किडनी से रिलेटेड जो है समस्या हो सकती है, जैसे किडनी स्टोन हो गया, किडनी में इन्फेक्शन हो गया, स्मॉल इंटेस्टाइन में अगर कुछ इन्फेक्शन हो जाए, असेंडिंग कॉलम में कुछ इन्फेक्शन हो जाए तो दर्द हो सकता है। और ये जो सेंटर वाला रीजन होता है, पाँचवा रीजन, जिसको जो है अम्बिलिकल बोला जाता है, इसमें जो है ट्रांसवर्स कॉलम होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन होता है, एओर्टा होता है, हाँ, इस कारण से जो भी यहाँ में दर्द हो सकता है। छठा रीजन जो होता है लेफ्ट लुम्बर होता है, तो यहाँ पर जो हमारा किडनी होता है, तो इस कारण से यहाँ पर दर्द हो सकता है। किडनी में अगर किडनी स्टोन हो जाए, इन्फेक्शन हो जाए, स्मॉल इंटेस्टाइन डिसेंडिंग कॉलम में अगर कोई समस्या हो तो यहाँ पर इस हिस्से में दर्द हो सकता है। तो सातवां रीजन जो होता है, इसमें होता है हमारा ये वाले हिस्से में अपेंडिक्स होता है, कॉलम होता है और ओवरी होता है। तो इस वाले हिस्से में यदि दर्द हो तो अपेंडिक्स बढ़ जाना, कोलन में कुछ समस्या हो जाना, ओवरी में कुछ समस्या होना, हर्निया होना, तो इस कारण से यहाँ भी दर्द हो सकता है। तो आठवां रीजन के अंदर जो है ब्लाडर होता है और यूट्रस होता है। तो इसमें अगर समस्या हो तो है या जो है ब्लाडर से रिलेटेड, यूट्रस से रिलेटेड और हर्निया से रिलेटेड कोई समस्या हो तो दर्द हो सकता है। नाइनवा रीजन में जो होता है कॉलन और ओवरी होता है, तो इसमें जो है अगर रीजन हो तो कॉलन और ओवरी के कारण भी दर्द हो सकता है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जानेंगे कि पेट के अल्ट्रासाउंड का रिपोर्ट आपको कैसे समझना है और कौन-कौन से अल्ट्रासाउंड होता है और क्या-क्या समस्या जो है अल्ट्रासाउंड से पता चलता है, इसके ऊपर हम लोग डिटेल से जानेंगे। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे ही हमारे चैनल पर हेल्थ से रिलेटेड और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। Thank you for watching. फिर मिलते हैं न्यू वीडियो में। Bye bye.